Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS. In this video made for scorpio. vrishik rashi के लिए आप लोग क्या मैसेज October month में है कि आप लोग को अभी तक बहुत बंधे बंधे से आप महसूस कर रहे थे या किसी आ, किसी ऐसी सिचुएशन में है जहाँ बहुत बंद गए हैं, किसी प्रॉब्लम में फंस गए हैं, तो ये October का month हो सकता है फर्स्ट वीक में आपको October के फर्स्ट वीक तक ये चीज़ थोड़े सा प्रॉब्लम क्रिएट करे कि आपको चीज़ें जो हैं वो बंदी बंदी से नज़र आ रही हैं, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, ऐसा लग रहा है सब रास्ते बंद हो गए हैं, जैसे कि कोई रास्ता खुल ही नहीं रहा, कोई काम ही नहीं बन रहा, ऐसा हो गया जैसे ऑब्स्टिकल ऑब्स्टिकल आते ही चले जा रहे हैं, जैसे कि कभी मेरी गाड़ी आगे बढ़ेगी ही नहीं। ऐसा नहीं है। थोड़ा सा आपको अगर यही वीडियो अगर आप देख रहे हैं, डेफिनेटली Angels मैसेज कर रहे हैं कि एक समय के बाद, यानी कि October के शुरुआत में थोड़ा प्रॉब्लम है, उसके बाद आपके ऊपर किस्मत आपकी खुलने वाली है। अचानक से धन की प्राप्ति होगी, अचानक से चीज़ें ठीक होने लगेंगी। मतलब आपके, आप सोच कुछ और रहे हो, हो कुछ और रहा होगा, तो ये आपके बियॉन्ड है, मतलब आपके सोच के परे है। तो ये आपको सडन वेल्थ मिल सकती है, अगर प्रॉस्पेरिटी है life में आपके, और अगर कुछ, अगर कुछ प्रॉपर्टी खरीदने का योग जैसे बनता है तो वो भी अच्छा समय है। एकदम से कहीं नौकरी लग सकती है, या नौकरी अगर कर रहे हैं तो वहाँ कहीं इंक्रीमेंट हो सकता है, या आपके माइंड में एकदम से आए कि ये यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं job के लिए। किसी भी तरह की अच्छे वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी, अगर आप एक हाउसवाइफ हैं तो भी आपके life में आपके हस्बैंड की और आपके खुद की भी प्रॉस्पेरिटी, संपन्नता बढ़ेगी, अच्छे मौके आएँगे, खुशियाँ रहेंगी आपके life में। अचानक से होगा लेकिन ये सब कुछ, तो उसके लिए वेट करिए। और कोई इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अगर आपको कहीं से मिल रही है या कोई जन आपको कुछ मैसेज करना चाह रहा है तो उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए कि वो क्या आपको बताना या कहना चाह रहा है। या दिमाग में कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सोच रहे होते हैं और एकदम से स्ट्राइक करता है माइंड में कि ये आइडिया मेरे दिमाग में आया, तो उस पर ध्यान ज़रूर दीजिएगा। यूनिवर्स आपको कहीं ना कहीं से सोशल मीडिया के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू या कहीं किसी फ़ोन कॉल के थ्रू कैसे भी करके आपको मैसेज करेगी और इन्फो ये बताएगी कि देखो ये है असलियत, ये है रियलिटी। कोई मैसेज या इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। आपका यहाँ पे मैसेज है कि आपको बहुत ज़्यादा ये लगेगा कि लोग मेरी इज्जत करें, मुझे लोग बहुत जाने पहचाने, तो ऐसा होगा। और यहाँ पे जैसे होता है ना अपने स्टेटस के लिए बहुत परवाह करना, तो ये चीज़ रहेगी कि आपको अपने स्टेटस की, अपनी इज्जत की बहुत परवाह रहेगी। आपको हाई ऑनर की मतलब बहुत परवाह रहेगी कि मुझे लोग इज्जत दें, समाज में मुझको एक रुतबा मिले। और आपकी एक अच्छी पर्सनैलिटी भी दिख रही है।
कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा रहेगा आप लोग का। सेल्फ डिटरमिन्ड की, की आपके अंदर फीलिंग रहेगी, जो चाहेंगे पाना चाहेंगे वो आपको मिलेगा मेहनत कर, करने पे। और फैसले लेने में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप फैसले अच्छे से लेंगे इस October month में। आप लोग के लिए आप मैसेज है नेक्स्ट, वही सेम लगभग लगभग मैसेज थे कि किसी चीज़ को लेके बहुत बंधे मधे आप महसूस कर रहे हैं October month में अगर, तो उससे थोड़ा सा बाहर निकलिए। थोड़ा अगर समय देंगे अपने ऊपर तो आप खुद महसूस करेंगे कि life में आपके केवल खुशियाँ ही खुशियाँ आने वाली हैं। यहाँ पे किसी नई चीज़ का स्टार्ट होने का दिख रहा है, कोई नया जना, कोई नई वस्तु मिल सकती है या कोई नया कुछ अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है, मौके आएंगे आपके पास, खुशियाँ आपके पास आएंगी। और कहीं ना कहीं जैसे होता है life में एकदम से न्यू चैप्टर ओपन हो जाता है, एकदम से। अभी कुछ मतलब कर कुछ रहे थे अभी और एकदम से कुछ और हो गया, एकदम से चेंज हो गई सिचुएशन, ये चीज़ रहेगी। लोग आपको आपकी अच्छी पर्सनैलिटी की वजह से जानेंगे पहचानेंगे, ये मैंने बताया, कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा क्योंकि यहाँ पे अगेन वही मैसेज आ रहा है और ये चीज़ होगी ही होगी कि लोग बहुत अट्रैक्ट होंगे और आपको खुद भी बहुत अच्छा लगेगा कि बन ठन के रहो अच्छे से, कि मेरी एक, एक मेरा एक स्टेटस है, मेरी एक इज्जत है, मैं एक ज़िम्मेदार इंसान हूँ। या यहाँ पे ऐसा होता है ना, कुछ लोग होते हैं जो झूठ फरेब इन सबसे दूर रहते हैं और सच्चे बन के रहते हैं अच्छे। तो मैंने कुछ जब गलत किया ही नहीं है तो मैं कॉन्फिडेंट हूँ अपने लिए, ये चीज़ रहेगी जो कि बहुत अच्छा है। स्कॉलर बहुत अच्छे होते हैं आप लोग, नॉलेज बहुत होती है, नॉलेज गेन करने की आदत होती है आप लोग की, कि कहीं से कुछ नॉलेज गेन कर लो, कहीं से कुछ ज्ञान प्राप्त हो जाए। तो हर फील्ड में थोड़ा-थोड़ा आपकी जानने की इच्छा रहती है, जो कि अच्छी चीज़ है। और अगर आप इस October month में जो लोग हायर एजुकेशन पाना चाहते हैं, पीएचडी या पीजी करना चाहते हैं या यूजी करना चाहते हैं, तो ये ये एक अच्छा आप लोग का समय है। प्लानिंग कर सकते हैं फ्यूचर के लिए कि ये चीज़ हमें क्या करना है आगे, इस तरीके से आ रहा है यहाँ पे मैसेज। और आप अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करेंगे, इंटेलिजेंसी आपकी दिख रही है, अच्छी किस्मत है आप लोग की October month में। इस किस्मत को अच्छी जगह लगाइए, सही जगह लगा देंगे तो सक्सेस आपको मिलेगी ही मिलेगी। आपके अंदर एक यंग एनर्जी है, युवा एनर्जी है आप लोग के अंदर, कार्य करने की क्षमता बहुत अच्छी दिख रही है मुझे। लोग जैसे कि मैंने बताया आपकी एक अच्छी पर्सनैलिटी की तरफ अट्रैक्ट होंगे आपकी यंगनेस की वजह से। Look up and look brightly का मैसेज था आप लोग के लिए। यहाँ पे बहुत अच्छा मैसेज है कि आपको आगे बढ़ते रहना है ज़िंदगी में और जिधर आपको लगे कि ये चीज़, ये रास्ता मेरे लिए उज्जवल है तो बिल्कुल उधर उस तरफ जाइए और आपकी ज़िंदगी एक नए मुकाम पे पहुंचेगी, बिल्कुल पहुंचेगी। Look up and look brightly, मतलब आगे देखते रहिए और हमेशा अच्छी चीज़ों की तरफ अपना रुझान करिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड रखिए। किसी ने अगर आपकी हेल्प करी है, सपोर्ट आपको किया है, तो उसको थैंक यू कहना मत भूल जाइएगा, प्लीज़ उसको थैंक यू कह के आइएगा। जो वो आपकी फीलिंग आपके लिए रखता है वही सेम फीलिंग आपको उसको भी जाहिर करना अच्छा रहेगा और उसको अच्छा लगेगा। यूनिवर्स को भी आप थैंक यू कह सकते हैं, अपने गॉड या गॉडेस या इष्ट देव या आपकी जो इष्ट देवी हैं उनको आप थैंक यू कह सकते हैं कि आपने माता, आपने मुझे ये दिया इस तरीके से। तो जैसे होता है ना, किसी को हम थैंक यू कहते हैं तो उसको अच्छा लगता है। तो ये चीज़ ग्रेटिट्यूड करना मत भूल जाइएगा, ये इससे आपका कर्मा अच्छा होगा। नेक्स्ट इससे मैसेज आ रहा है अडेप्टेशन का, change will be better than you think. देखिए इस वक्त चेंजेस हैं आपके life में। ब्लॉक, कई बार ऐसा होता है ना, बहुत शिकायत करते हैं लोग कि हमारा जो है काम रुका हुआ है, कुछ बदलाव नहीं हो रहा है। इस वक्त बदलाव होगा आपके life में, ब्लॉकेजेस हटेंगे, रुकावटें हटेंगी और चेंजेस आने वाले हैं जो कि बेटर है आप लोग के लिए। और जो सोच रहे हैं हो सकता है उसके और ज़्यादा, जैसे कि मैंने बताया उसके परे हो, उसके और अच्छे हो सकता है। तो ये चेंज, ये बदलाव आपके life में है, आप इसको चेंज नहीं कर सकते। इस वक्त होगा, चेंजेस आएंगे life में। और प्रॉस्पेरिटी का बहुत अच्छा है मैसेज था। अगर आप ये सिजिल देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो आपकी life में प्रॉस्पेरिटी आएगी। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से रिचनेस और सक्सेस का यहाँ पे मैसेज है। एलिमेंट्स का बहुत अच्छा मैसेज है कि आप लोग के ज़िंदगी में जो आपका life में जो fire element, air element, earth element, water element, ये जितने भी तत्व हैं, जितने भी ये आपको जो फायर एलिमेंट, जो अग्नि तत्व है, उसकी तरफ आपको, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये एलिमेंट्स आपके बॉडी में ठीक नहीं जा रहे हैं तो उनको इम्प्रूव करिए। एंजल्स मैसेज कर रहे हैं, इससे life बेटर होगी। फायर एलिमेंट को सही करने के लिए आप उसके बहुत सारे उपाय हैं, जैसे कि आप अपने life में रेड कलर या ऑरेंजिश रेड कलर का ज़्यादा उपयोग करें। उससे क्या होगा कि life में आपकी एनर्जी रहेगी खाने में, या आप उस तरह के क्रिस्टल्स यूज़ कर सकते हैं, कलर्स का यूज़ कर सकते हैं फायर एलिमेंट में। मैंने एक बहुत ही सिंपल सा आपको एक उपाय बताया फायर एलिमेंट के लिए। एयर एलिमेंट, खुली हवा में साइज मतलब सांस लीजिए और जैसे कि प्राणायाम कर सकते हैं और पेड़ पौधों के पास बैठिए, उनसे मतलब थोड़ा सा उनकी सेवा करिए। अर्थ एलिमेंट मेडिटेशन करिए, ज़मीन पे बैठिए पलती मार करके, तो उससे क्या होगा कि आप या जो मिट्टी में ब-, में जो जैसे बर्तन होते हैं, गिलास होता है, तो उसमें आप पानी पी सकते हैं। <clears throat> वाटर एलिमेंट सही करने के लिए आपको प्रचुर मात्रा में पानी पीना अच्छा रहेगा। वाटर हीलिंग भी होती है, तो उससे क्या होगा कि आपके life में ये जितने भी एलिमेंट्स हैं ये सब एकदम सही सही बैलेंस फॉर्म में आएंगे, तो आपके जो सेवन चक्रास हैं जो इससे अफेक्टेड होते हैं वो सब भी सही हो जाएंगे धीमे धीमे। इससे क्या होगा, आपकी life में एक पावरफुल प्रोटेक्टिव बाउंड्रीज रहेंगी और स्पिरिचुअल, मेंटली, फिजिकली और इमोशनली आपके life में सब चीज़ें बैलेंस रहेंगी। ये एक बहुत अच्छा आप लोग के लिए आया है परसेवरेंस का motivation to keep going despite the odds, मतलब जितना चाहे जितनी भी ऑड सिचुएशन आ जाए, चाहे जितनी भी ख़राब सिचुएशन आ जाए, आपको हर समय मोटिवेटेड रहना है, प्रेरणा लेनी है, खुद अपने आप को प्रेरित करना है कि नहीं मुझे आगे बढ़ना ही बढ़ना है, चाहे जो हो जाए। अपने आप को प्रिजर्व करिए, सुरक्षित करिए इस वक्त। ऐसा करने से ज़िंदगी में आपके चीज़ें बदलेंगी। तो आई थिंक आपको मैसेज क्लियर हो गया होगा कि Angels की तरफ से कि आपको October month में क्या करना है। So thank you so much, thank you so much.